Hey guys, welcome back to my channel तो आज के इस वीडियो में रिव्यो दूंगा Firebolt की तरफ से आने वाली latest smartwatch का जिसका नाम होने वाला है Firebolt Encore इस smartwatch के अंदर आपको full metallic build देखने को मल जाएगी एक बड़े से display के साथ उसी के साथ Bluetooth calling वाले features भी है वो भी just 1800 रुपीज में तो आज के इस वीडियो में इसका full review करके बताने वाला हूँ सबसे पहले अगर बात करें इसके box की तो box पे कुछ highlighted features मेंशन किया हूँ है तो चाहू तो पढ़ सकते हूँ बाकी यहाँ पे एक बाब box को open करके चेक करते है ओके तो box को open करते ही सबसे बहले fireball की branding और यह watch देखने को मिल जाएगी तो इसे निकाल लेता है ओके सो यहाँ पे case provide के हूँ है और overall watch की quality काफी सही लग रही है बाकी अपने एक बाब कुछ और contents चेक कर लेता है तो यहाँ पे आपको एक tool देखने को मिल जाएगा जिसकी मदद से इस watch के straps को आप अपने wrist के सबसे adjust कर सकते हो उसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो कि full यहाँ पे metallic steel वाले जो straps होते हैं वो provide के हूँ है उसी के साथ यहाँ पे आपको charging cable देखने को मिल जाएगी इस watch के साथ magnetic two pin charging cable का support देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे इसके steps के लिए यह pins provide की हुई है वाकि अगर बात करें कुछ और contents की तो यहाँ पे आपको कुछ cards वगरा देखने को मिल जाएगे जो कि firebolt के सब भी products के साथ देखने को मिल जाते हैं जैसे कि पहला है warranty registration card उसके बाद है यहाँ पे bold play का card और यहाँ पे एक और firebolt की तरफ से एक card देखने को मिल जाएगा तो यह सबी contents है उसी के साथ last में देखने को मिल जाती है user manual तो user manual के अंदर बहुत साई information provide की हुई है तो यह सबी पढ़के आराम से समझ सकते हो ओके so steps को मैंने install कर दिया है और steps के साथ इस watch के looks काफी premium आता है और इस watch के अंदर sides में 2.5D curves प्रोवाइट के हुआ है और पूरी metallic built है तो उस वज़े से इस watch के looks काफी premium आता है और क्योंकि यहाँ पे पूरा metallic strap प्रोवाइट के हुआ है तो overall काफी ज़दा premium फील होती है यह watch hands के उपर बागी यहाँ पे बड़ा सा display तो provide किया ही हुआ है बागी एक बार इसको on करके check करते है ओके firebolt की branding के साथ on होती है यह smart watch बागी यहाँ पे इस side में speaker और इस side में microphone भी देखने को मिल जाएगा तो यह भी calling watch रहने वाली है तो यहाँ पे watch on हो चुकी है और सबसे पहले यहाँ पे मैं time बढ़ा देता हूँ ओके सो अब अगर सबसे पहले बात करें डिस्प्ले की तो इस watch के अंदर 1.83 inches का display प्रोवाइड किया हुआ है और यहाँ पे inbuilt आपको कुछ watch faces देखने को मिल जाएगे यहाँ पे कुछ 7-8 watch faces प्रोवाइड कियो है और इस watch के अंदर काफी minimal से bezels देखने को मिल जाएगे नीची के side में बिल्कुल हलके से bezels है बाकी top में और sides में बहुत कम bezels है बाकी यहाँ पे आप देख सकते हूँ कि black का कोई watch face लगा होगे तो bezels बिल्कुल भी visible नहीं होंगे और overall इस watch के display की quality काफी सही दिख रही है बाकी यहाँ पे crown चेक कर लिता है crown इस watch के अंदर working नहीं है तो इस चीज को ध्यान में रखना बाकी यहाँ पे overall display की quality काफी सही है और brightness से भी इस watch के अंदर अच्छी कासी देखने को मिल जाती है तो direct sunlight में भी इसका display आराम से visible हो जाएगा बाकी यहाँ पे अगर UI की बात करें तो नीची की तर स्वाइप करके control panel देखने को मिल जाता है यहाँ से आप brightness भी adjust कर सकते हूँ peak brightness इस watch की काफी सही है और इसका display आराम से visible भी हो जाता है उसके बाद अगर इसमें right की तर स्वाइप करोगे तो कुछ applications वगरा देखने को मिल जाएंगे और उपर की तर स्वाइप करके notifications वगरा चेक कर सकते हूँ और left की तर स्वाइप करके यहाँ पर आप अपने सबसे components add कर सकते हो यहाँ पर बहुत सारे options है तो इन में से आप अपना कोई भी favorite component add कर सकते हो बाकी menu styles की बात करें तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इस button को press करके honeycomb mode देखने को मिल जाएगा और honeycomb mode के अंदर आप देख सकते हो कि बिल्कुल भी legs वगेरा show नहीं होते overall इस watch का display काफी smooth है और यहाँ पर काफी smooth सा animation show होते है बाकी दो बार press करके यहाँ पर menu styles change हो जाती है तो यहाँ पर आपको यह वाली menu style और यह वाली देखने को मिल जाएगी total यहाँ पर two menu styles provide की हुई है जिनको आप आराम से access कर सकते हो और overall smoothness watch की काफी अच्छी है बैटरी बैकप की बात करें तो इस watch के अंदर 10 days का बैटरी बैकप देखने को standby देखने को मिल जाएगा और बैटरी बैकप की बात करें तो इसको आप without calling feature यूज़ करोगे तो 2-3 days का बैटरी बैकप देखने को मिल जाएगा और calling feature यूज़ करके 1-2 days का बैटरी बैकप देखने को मिल जाएगा 10 days का इसके अंदर standby है बाकी अब एक एक करके इस watch के applications चेक कर लेता है सबसे पहले यहाँ पर option है sports का और इस watch के अंदर sports से related आपको काफी सारी information देखने को मिल जाएगी steps, distance और calories आप चेक कर सकते हो और watch का pedometer काफी accurate है तो accurately आपके steps वगरा calculate करके बता देगा उसके बाद है calling वाले features तो यहाँ पर मैं एक call करके बताता हूँ एक्स्ट्रीम फाइबर और टिक्स लाइन के लिए दोदाबाएं तो यहाँ पर बात करें speaker quality की speaker loud, crisp और clear है तो calls वगरा आराम से attend कर सकते हो कोई problem नहीं होगी उसी के साथ यहाँ पर recent calls भी चेक कर सकते हो प्लस application से context वगरा भी sync कर सकते हो उसके बाद next यहाँ पर sleep monitor provide क्या हुआ है और accurately यह आपके sleep को monitor करके बता देगा कि कितनी restful sleep थी कितनी light sleep थी और सारी information आपको accurately calculate करके बता देगा उसके बाद next यहाँ पर heart rate sensor provide क्या हुआ है तो यहाँ पर यह sensor on हो चुका है चेक करते हैं कि air के अंदर reading show आप देख सकते हो air के अंदर reading show नहीं होती है बाकी इसकी readings को मैंने oximeter से भी compare करके देखा है और oximeter से काफिया तक readings match करती है उसी के साथ इस watch के अंदर 24 hour heart rate monitoring का भी option देखने को मिल जाएगा तो overall यहाँ पर heart rate sensor अच्छे से work कर लेता है उसके बाद next यहाँ पर SPO2 sensor provide क्या हुआ है पर SPO2 के लिए dedicated red light sensor provide नहीं क्या हुआ है तो उसको लेके मैं इतना short नहीं हूँ उसके बाद next यहाँ पर exercise modes provide क्यों है इस watch के अंदर 100 plus sports mode provide क्यों है तो इन में से आप कोई भी access कर सकते हो और आपको बताई चुका हूँ कि pedometer के accuracy काफी अच्छी है तो इस watch के pedometer में आप यहाँ पर steps वगेरा चेक कर सकते हो accurately calculate करके बता देगा next यहाँ पर option देखने को मिल जाएगा weather का weather वगेरा sync हो जाएगा उसके बाद next है यहाँ पर messages का option जिसके अंदर notifications वगेरा चेक कर सकते हो उसके बाद है यहाँ पर remote capture का feature फिर यहाँ पर timer प्रोवाइट के हो है और यहाँ पर आप customized timer भी लगा सकते हो और यहाँ पर जो पहले से दियो है इनको भी लगा सकते हो उसके बाद next यहाँ पर breathe का option है इस watch के साथ से breathing करोगे तो फिर आपको health benefits मिल सकते है उसके बाद next यहाँ पर option provide के होआ है alarm का और alarms वगेरा आप आराम से set कर सकते हो उसके बाद next है यहाँ पर option music player का और क्योंकि watch का speaker अच्छा है यहाँ पर flash light आप देख सकते हो कि brightness इस watch की अच्छी करसी है और इसके अंदर आप नीचे की तरफ देख सकते हो bezel थोड़े से जादा है बाकि यहाँ पर top में और sides में काफी कम bezels है उसके बाद next है यहाँ पर find my device का option और फिर यहाँ पर games provide के हो है पहला game है यहाँ पर 2048 और इसको खेल के time pass कर सकते हो उसके बाद है battleship वैसे इस watch का touch response काफी अच्छा है तो आप games वगिरा खेल के भी time pass कर सकते हो उसके बाद है young bird तो यह वाला game तो वैसे बहुत popular है और आजकल सारी ही watches के अंदर आने लग गया है तो यह वाला game खेल के भी time pass कर सकते हो उसके बाद next यहाँ पर आपको other देखने को मिल जाएगा basically settings है इसके अंदर पहला option है display का जिसके अंदर brightness adjust कर सकते हो auto sleep है उसके बाद watch face और menu view का option है उसके बाद do not disturb mode है low power mode है system के अंदर जाके आपको basic से features देखने को मिल जाएगे और उसके बाद यहाँ पर about section प्रोवाइड किया हुआ है और इसके application का QR code प्रोवाइड किया हुआ है तो overall यह सभी features थे से smart watch के अंदर अगर बात करें इसके pricing की तो इसका pricing है 1800 रुपीज और 1800 के साब से worth it है और इस watch को आप definitely purchase कर सकते हो अच्छी deal है 1800 के साब से क्योंकि यहाँ पे display अच्छा है प्लस यहाँ पे features भी काफी सारे है और overall पूरी metallic built है तो इस watch को यह उपर के side लेके चली जाती है तो इस watch को आप definitely purchase कर सकते हो काफी premium सी watch है और अगर purchase करने की इच्छा हो तो buying link प्रोवाइड की हुए है description में description जरूर से check कर लेना बाकि उमीदा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो like, share, subscribe सब्सक्राइब सरूर से गंडा मिलता हो आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई